अधर्णिय मुख्यमंत्री उपमुख्यमंत्री यहां उपस्थित अधर्णिय रामदा साथोले प्रफूल पतेल जी अशोकरो चवांग हमारे राम्टेक लोकसवाक्षेतर के उम्मिद्वार राजू पारवे भारतिय जनत्ता पार्टी के प्रदेश के अध्यक्ष चंदरशकर बावन कुड़े मंच पर उपस्थित सभी साउसद गंड विदायक गंड और उपस्थित सभी भाई और बहलों सबसे पहले आज मैं नाकपूर जिले में आधर्णिय प्रदान मंत्री मोदी जी का मनप पुर्वक स्वागत करता हूँ उनको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ और उनको ये विश्वास दिलाता हूँ कि हमारी विधर्वक की जनता उनके नेत्रुत्व में विधर्वक की पूरी सीटे दस की दस लोग सभा की सीटे हमारे पक्ष में रहेगी और हम विजय होंगे ये भी विश्वास उनको देता हूँ आप सब को पता है कि आप पूरा विजयर्वक का विकास कैसा हूँ राम नाकपूर जिले का कैसा हूँ और नाकपूर शहर का कैसा हूँ ये आपने देखा है अधरनिया मोदी जी ने हमारी मेट्रो का भूमी पुजन किया था उसके बारे मेट्रो हमारी कलान नदी तक आने वाली थी अब ये निर्णे हुआ है कि कलान नदी पर मेट्रो पूल बनाएगी और कलान गाह तक मेट्रो आएगी इसका निर्णे हुआ मुझे इस बात की कुशी है कि बाबा सहब अम्बेड कर जी ने इस दिक्षा भूमी पर बहुत धर्मकी दिक्षा ली थी उस दिक्षा भूमी को विकसित करने का कार्य हमने लगातर किया देवेंद्र जी जब महापोर थे मैं महाराष्ट सरकार में मंत्री था तब से हमने दिक्षा भूमी का पूरा काम पूरा करने की कोशिश की ड्राइगन टेंपल के लिए देवेंद्र जी ने 200 करोल रुपे दिये ताज बाग के लिए पैसे दिये परमात्मा एक सेवक समाज के लिए हमारे जो आदेवनिया बाबा है शद्देजी उसके लिए परमात्मा एक अश्रम के लिए हमारे शेकनाच शिन्डेजी और देवेज रजी ने 77 करोड रुपे उनके लिए दिये कोई भी निर्णे हमारी सरकार में जात के आदार पर पंथा के आदार पर धर्म के आदार पर नहीं होता प्रदान मंत्री ने उज्वला योजना के शुरुबात की क्या कभी उसमें कोई जाती वाद हुआ हिंदू मुसल्मान कोई भी हो दलीत हो अदिवासी हो सब को उसका फाइदा मिला आई उश्य योजना में कोई हमने जाती वाद किया सबका साथ सबका विकास और सबका प्रयास इसी तत्वक लेकर हमने कारे किया है साथ साल में जो कॉंग्रेस नहीं कर सकी वो दस साल में मोदी जी के नेत रुत्व में हिंदुस्तान की तस्वीर बदली है हिंदुस्तान को संबुरुद्ध संपन शक्तिशाली विश्व की शक्ति बनाने का संकल्प मोदी जी ने किया है आत्म निर्वर भारत करने की बात कही है और दुनिया की तीसरी बड़ी अर्थवस्ता बनाने का संकल्प किया है बेनार भाई हो जो कॉंग्रेस साथ साल नहीं कर सकी वो दस साल में हमारे सरकार में करके दिखाये जिसका अन्भो आप सब लोग लेते हैं उस कामों के वारे में बोलने के अवशक्ता नहीं है नाकपूर जिला हो विदर्बो हो नाकपूर शार हो हमारे कियेवे काम आपके सामने है और जब काम के अधार पर हमारे पर कोई ठिका ठिपनी नहीं कर सकते तो एक फिलासपी होती है एक थेरी होती है कि जब कन्वीस करना नहीं होता तो कन्फ्यूस करने की कोशिश की जाती है कॉंगरेस के नेता एक प्रचार कर रहा है कि 400 सीटे मिलेगी तो हम भारत का सविधान बदल देंगे मोदी जी ने भी कहा हम सब लोगों ने भी कहा है कि बाबा सब अंबेड करजी ने जो सविधान दिया है वो हमारे लिए बहुत ही पवित्र है वास्त वेक रूप से केशवानन्द भारती केस में जब सुप्रेम कोट में केस डायर हुई थी तब सुप्रेम कोट के साथ जजेस ने बेंच ने यह निरने दिया है कि silent features of the constitution cannot be changed जो हमारे सब विधान के मूलबु तत्व है वो बदल नहीं सकते यह बात सुप्रेम कोट ने कही है और मैं आप कॉंगरेस वालों को यह पूछना चाहता हूँ कि का अज तक सब विधान को तोड़ने का पाप किस्ते किया है सब विधान को तोड़ने का अज़ने का अज़ना चाहता है